कि नमस्कार मेरा नाम अनूप नरायन सिंग है और आप रब्धी लाइब के डिजिटल नेटवर्क को देख रहे हैं हम कि यात्रा चल रही है कितना बड़ा बदला हो पाएगा विहार की एक जनता एक लोग एक नौजवान और उस विश्वास को आप देख रहे हैं कि हर जगा जो समर्थन मिल रहा है जो लोगों का हुजूम देखने को मिल रहा है जो लोगों ने तेखस्वी जी से उमीद रखा हुआ है उस उमीद को तेखस्वी जी ने सत्ना में आते ही जो पुरा किया उसके कारण हर लोग अब ही करते हैं कि तेखस्वी जैसे नेत्रित करता तेखस्वी जैसे सोच वाला विकास परक राजनिती करने वाला रोजगार और नौकरी परक राजनिती करने वाला नेत्रित करता हमको चाहिए, जो घरों में खुसाली भी लाता है, जो नौजवानों के चेहरे पर मुश्कुराहट भी देता है, जो बिहार के सरवांगील विकास के परती सोच रखता है, बिहार को परियटन के छित्र में राश्टिये पर ले जाने का जो उनका सोच रहा है, उस सोच को कहीं ना कहीं वो अमल में लाने वाले थे, लेकिन इस बीट में जो राजनितिक साजिस हुई है, जो राजनितिक खेल खेले, चुके जो लोग सत्ता और स्वार्थ की राजनिती करते हैं, वो इस तरह के खेल में महारत हासि विश्वास जताया है जो जनता ने उनके परती समर्थन दिया है उसको वो लोगों के विज्जा करके बताने का काम कर रहे हैं कि हम सत्ता से जरूर हटे हैं लेकिन जनता के मन से नहीं हटे हैं जनता का जो विश्वास है उस विश्वास को हम पूरी मजबूती के साथ सड़क और सदन दोनों में रख करके सरकार को मजबूर करेंगे कि जो हमने 17 महिनों के कार्थकाल में काम तो किये नौकरी दिये 5 लाग के करीब साड़े चार लाग जो नियोजी सिख्षक थे उनको राजकर्मी का दर्जा दिये हमने इतिहासिक रूप से देश में पहली बार नजीर परस्टुत किया है उनी स्वेक्ट इसके बाद पहली बार जाती है गन्ना का आंकड़े ला करके हमने जो कहा था कि जिसकी जितनी संख्य उसकी उतनी हिस्सेदारी तैक की जाएगी उस दिरिश्टिकत हमने 75% आरक्षन की बिएस्था किया और 10% जो EWS के लिए आरक्षन को हमने कानूनी प्रधान और कानूनी जामा पहनने का काम किया भाजपा सासित राज्यों में भी ये अभी तक से मामले को कानूनी मानिता नह प्रधा करके सभी वर्गों का जो आरक्षन वैस्था को बढ़ाने का काम किया यह प्रश्टूप से दिख रहा है हम जो जनता और जनता के हीतों के लिए काम करना चाहते थे वो 17 महिनों के अंदर हमको जब मौका मिला तो हमने काम करके दिखाया हमने बताया कि सरकार किस तर एक लाग पैतिस दार स्वास कर्मियों के लिए कैबिनेट से एप्रूबल दे करके बाहर आ हैं, हम उसको पूरा करवाने के लिए राज सरकार पर दबाव बनाएंगे और किसी भी इस्तितिया पर इस्तिति में उन नौकरियों को जो नौजवानों के लिए हमने फिक्स कर दिय हैं, उसको हम दिलाने का काम करेंगे, यह हमारी सोच है, अजया सहब जो 17 महीने की बात हो रही है, रोजगार की बात भी मानते हैं, बिरोधी भी मानते हैं कि तेजस्वी यादों में संभावनार है, लेकिन जो सुर्बदले हैं, मुसलिम यादों समिकरन है, OVC की पाटी न आपको समझने के आप सकता है, लालू परसाद जी, तेजस्वी जी, आज जितना भी जंजावत जहल रहे हैं, जितना भी संकट जहल रहे हैं, जितना भी कठनाईया जहल रहे हैं, उन्होंने असपश्टा जो भारतियन तापाटी को संदेश दिया, कि इंसान और इंसानियत उसको बचाने के लिए और उस पर कोई डेंट नहीं करे इसके लिए चाहे जितनी भी कुर्वानी देनी होगी चाहे जितना भी जहनजावत जहना होगा हम छेल लेंगे लेकिन हम भारतिय इंता पार्टी जैसी सेक्टियों को इस देश में पनपने नहीं देंगे ये बात मुस इसी भी लाला चाव मुह में नहीं आ करके जो कुर्बानिया दी है जो जंजावत जहले हैं जो कठनाईया जहली है वो सब को पता है इसलिए बताने की अफसित्ता नहीं है और जो लोग आते हैं बिहार में और फायर करके चले जाते हैं सबसे पहले तो उनको बताना कि उनकी लड़ाई भार्देंता पार्टी से है कि तेजस्वी परसाजादा और लालू परसाजी से हैं आप भार्देंता पार्टी के खिलाब या भार्देंता पार्टी की नीतियों के खिलाब कुछ नहीं बोलते हैं लेगिन कहीं न कहीं तेजस्वी जी को टार्गेट करक आप राजनितिक एजिंडा उन लोगों के द्वारा जो आपको सेट करके दिया जाता हूं उसी के तहट आप उस संकल्पों को आगे बढ़ाते हैं तो ये विहार है अब विहार का एक-एक आवाम एक-एक नौजवान एक-एक मुसल्मान एक-एक वर्ग का लोग इस बात को ज घ्राणता है कि लालू परसाँ जी देजस्वी जी सटा और सत्य के बाहर भी के रहे सागर्स और को जो विशवास मुसल्मानों अर्ज यो मुसल्मानों पर विश्वास लालू जी तोड़ महना है यह हैं एजाज हुसेन साहब और इसका साफ मानना है कि जो 17 महीने में तेजस्वी यादों जो वादा किये थे बिहार की जंता से उसे पुड़ा किया है जिसका पुड़ा का पुड़ा फाइदा उठाने की कोशिस महागठवंधन लोकसभा और बिधान सभा चुनाओं में करे ही है उससे बिहार के पॉल्टिक्स पर कोई असर नहीं परने वाला है